हेलो एंड welcome दोस्तों, बात करेंगे banking sector के बारे में, यानी bank bees etf के बारे में, जिसका प्राइस आज की डेट में चार सौ सत्तर रुपये हमें देखने को मिल रहा है। और कल के दिन बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट निकल के आ रही है banking sector के लिए। कल काफ़ी कुछ इंपॉर्टेंट घटता हुआ देखने को मिल रहा है और कल के दिन एक बड़ा इंपैक्ट भी हमें देखने को मिल सकता है इस सेक्टर में, यानी banking sector में। तो कल क्या कुछ इंपॉर्टेंट घटने वाला है, सारा कुछ डिस्कस करेंगे। बाकी आप देख पा रहे होंगे पिछले एक वीक में अच्छी खासी गिरावट है banking sector में, देख पा रहे होंगे पाँच परसेंट के आसपास लगभग चार परसेंट की गिरावट है, देख पा रहे होंगे। और ये चार परसेंट जो गिरा है पिछले एक ट्रेडिंग वीक में, यानी चार सौ इक्यानवे से ये etf चार सौ सत्तर पे आ गया है। इसकी जो मेन वजह है वो है H D F C bank के क्वार्टर थ्री के नतीजे, जो कि आपको पता ही होगा last week H D F C bank के क्वार्टर थ्री के नतीजे आए थे, जिसकी वजह से H D F C bank दस परसेंट तक नीचे गिरता हुआ हमें देखने को मिला है। और H D F C bank का एक बड़ा वेटेज है banking sector में, लाइक उनतीस परसेंट के ऊपर का वेटेज है। तो चलिए बात कर लेते हैं पिछले एक साल में क्या कुछ देखने को मिला है banking sector में। तो देखिए banking sector में ज़्यादा कुछ रिटर्न हमें देखने को नहीं मिल रहे हैं। पिछले एक साल में देखेंगे तो सिर्फ और सिर्फ साढ़े आठ परसेंट के ही रिटर्न देखने को मिले हैं banking sector में। तो चलिए बात कर लेते हैं क्या कुछ कल इंपॉर्टेंट घटने वाला है, यानी तेईस जनवरी मंगलवार के दिन जब stock market खुलेगा तो कल के दिन काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें होने वाली हैं banking sector में। तो चलिए हर एक चीज़ को डिस्कस कर लेते हैं। तो जैसा कि देख पा रहे होंगे, जो कल पहली इंपॉर्टेंट चीज़ निकल के आ रही है तेईस जनवरी के दिन, वो है एक्सिस bank के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट। तो कल की डेट में यानी तेईस जनवरी के दिन एक्सिस bank अपने क्वार्टर थ्री के नतीजे जारी करने वाला है, जो कि पहली इंपॉर्टेंट चीज़ निकल के आ रही है। और एक्सिस bank का अच्छा खासा वेटेज है banknifty में, यानी banking sector में, देख पा रहे होंगे नाइन पॉइंट एट एट लगभग दस परसेंट के आसपास का वेटेज है एक्सिस bank का, जो कि ठीक ठाक वेटेज है, कोई छोटा वेटेज नहीं है। बाकी चलिए बात कर लेते हैं अगली इंपॉर्टेंट चीज़ की। अगला इंपॉर्टेंट क्या कुछ देखने को मिलेगा कल के दिन। तो देखिए जैसा कि आपको पता होगा सैटरडे के दिन एक्सिस सॉरी आईसीआईसीआई bank ने भी अपने क्वार्टर थ्री के नतीजे जारी किए थे और जिसका इम्पैक्ट अभी stock market में आना बाकी है, यानी इस शेयर में अभी क्या कुछ इम्पैक्ट देखने को मिलेगा ये हमें कल पता चलेगा, क्योंकि सैटरडे को आफ्टर मार्केट आईसीआईसीआई bank ने अपने क्वार्टर थ्री के नतीजे जारी किए थे, जो कि नतीजे देखने में तो फिलहाल अच्छे लग रहे हैं। अब देखते हैं उन नतीजों का इस स्टॉक में क्या कुछ इम्पैक्ट आता हुआ देखने को मिलेगा, क्योंकि आईसीआईसीआई bank का एक बड़ा वेटेज है banknifty यानी banking sector में, देख पा रहे होंगे लगभग साढ़े बाईस परसेंट का वेटेज है आईसीआईसीआई bank का, जो कि एक बड़ा वेटेज है आफ्टर एचडीएफसी bank, जो कि एचडीएफसी bank का twenty nine point three nine percent है और इसका दूसरा सबसे बड़ा वेटेज है साढ़े बाईस परसेंट का, जो कि बड़ा वेटेज है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं तीसरी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ की। तो तीसरा बड़ा जो रीज़न निकल के आ रहा है कल के दिन, जो कि इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है, वो है कोटक महिंद्रा bank. देखिए इसने भी सैटरडे के दिन ड्यूरिंग मार्केट अपने क्वार्टर थ्री के नतीजे जारी किए थे और जिसके बाद नतीजों पे इस स्टॉक में अच्छा इम्पैक्ट आता हुआ देखने को मिला था, क्योंकि रिजल्ट जो है वो ड्यूरिंग मार्केट आए थे तो उसका पॉजिटिव इम्पैक्ट आ गया था इस स्टॉक पे और लगभग ढाई परसेंट की तेज़ी बनी थी उस दिन इस स्टॉक में। और एक अच्छी बात और निकल के आ रही है कोटक महिंद्रा bank का, तो सबसे पहले देख लीजिए कोटक महिंद्रा bank का वेटेज कितना है।
तो कोटक महिंद्रा bank का एक भी एक दस परसेंट के आसपास का वेटेज है, जो कि छोटा वेटेज नहीं है, बड़ा वेटेज है और एक्सिस से थोड़ा ज़्यादा ही है। और देख पा रहे होंगे कि देखिए कोटक महिंद्रा bank को लेकर के एक पॉजिटिव news आती हुई देखने को मिल रही है। देखिए यहाँ पर ब्रोकरेज की राय जो आप यहाँ पढ़ पा रहे होंगे, ये news है, Moneycontrol की वेबसाइट पे आप जाके पढ़ सकते हैं। तो इस समय जो ब्रोकरेज है कहीं ना कहीं स्टॉक को लेकर के बुलिश नज़र आ रहे हैं और आने वाले टाइम में इसमें 25 परसेंट तक की तेज़ी एक्सपेक्ट कर रहे हैं और 25 परसेंट ऊपर के टारगेट दिए हैं, जो कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे बाईस सौ पचास रुपये के टारगेट दिए हैं ब्रोकरेज फर्म ने, जो कि आप यहाँ पूरी डिटेल्स पढ़ पाएंगे। प्रभुदास लीलाधर ने 21 जनवरी 2024 की अपनी रिसर्च रिपोर्ट में कोटक महिंद्रा bank के शेयरों को बाय की रेटिंग दी है। इसके अलावा ब्रोकरेज ने स्टॉक के लिए बाईस सौ पचास रुपये का टारगेट प्राइस तय किया है। तो एक बड़ा टारगेट दिया है ब्रोकरेज फर्म ने, देख पा रहे होंगे 25 परसेंट तक की तेज़ी एक्सपेक्ट कर रहे हैं ब्रोकरेज फर्म। पूरी डिटेल्स में आप ये news पढ़ सकते हैं। तो कहीं ना कहीं आने वाले टाइम में या आने वाले कुछ वीक में आपको कोटक महिंद्रा bank में भी एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल सकती है और अभी इसके नतीजे हाल ही में आए हैं और हो सकता है कल भी इसमें हमें एक अच्छी रैली देखने को मिल सकती है और अपने जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट पे ये पॉजिटिविटी दिखा रहा है ये स्टॉक, हो सकता है कल के दिन भी ये तेज़ी जारी रह सकती है। तो कल के दिन फिलहाल जो कि market में देखने को मिल रहा है, कल जो banking sector है उसमें काफ़ी कुछ इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। कई news हैं, एक्सिस bank के नतीजे आने हैं और आईसीआईसीआई bank को अभी रिएक्ट करना है अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट पर, तो ये सब सारा कुछ हमें कल के दिन देखने को मिलेगा। और कोटक महिंद्रा bank को जो ले करके ब्रोकरेज फर्म कहीं बुलिश हैं तो इसका भी इम्पैक्ट हमें कल देखने को मिलेगा। तो कल काफ़ी कुछ हद तक इसमें पॉजिटिविटी देखने को मिल सकती है या फिर निगेटिविटी होगी, ये तो हम कल market खुलते ही पता चल जाएगा। बाकी जो भी होगा कल हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो ये वो important update थी जो हम आपको देना चाहते थे banking sector से। तो I hope ये वीडियो आपको समझ में पसंद दोनों आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।